हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel join tech one. आज एक बार फिर से एक नई अपडेट के साथ हाजिर हूँ, जिसमें pm kisan भाइयों के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। वो pm kisan ki kyc से संबंधित है। तो दोस्तों, आपको पता था, आपको पता होगा कि इसके पहले अभी अभी कि ई के वाई सी जो कि ओ टी पी बेस्ड होती थी वो बंद कर दी गई थी, लेकिन अभी आपके लिए एक बहुत बड़ी खबर है ये कि ओ टी पी को फिर O T P based K Y C को फिर से स्टार्ट कर दिया गया है। लेकिन यहाँ पे सबसे अच्छा फ़ायदा ये है कि अब की बार जो है O T P based K Y C भी एक्टिवेट की गई है और साथ ही साथ यहाँ पे बायोमेट्रिक के वाई सी भी एक्टिवेट की गई है। तो चलिए सब कुछ यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या, क्या सच में O T P based K Y C चालू हो गई है या नहीं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, सामने आप देखेंगे तो यहाँ पे दिया गया है e K Y C is mandatory for P M Kisan registered farmer O T P based की e K Y C is available on P M Kisan portal. साफ साफ यहाँ पे आप देख सकते हैं, बता दिया गया है कि O T P based K Y C यहाँ पे अवेलेबल हो गई है किसान pm kisan पोर्टल पर। ठीक है, अब यहाँ पे हम थोड़ा नीचे आते हैं तो हमको देखने को मिल जाएगा, जो कि भी अभी इसके पहले पहले ये आइकन हटा दिया गया था। आप देखे होंगे यहाँ पे ई के वाई सी का आइकन हटा दिया गया था, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ से कि फिर से ई के वाई सी का ऑप्शन यहाँ पे चालू हो गया है। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ है आपके लिए। और साथ ही साथ यहाँ पे जो pm kisan ई के वाई सी की जो लास्ट डेट है वो इकतीस मई ही रखी गई है, जो कि पहले भी इतना डेट थी। तो इसमें डेट में कोई बदलाव नहीं किया गया है, लेकिन सबसे खास बात यह है कि e K Y C O T P based के माध्यम से स्टार्ट हो गई है। तो अभी अभी यहाँ पे e K Y C O T P के माध्यम से भी हो जाएगी, साथ ही साथ आपका सी एस सी से भी यानी बायोमेट्रिक माध्यम से भी होने लगेगी। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा किसानों को फ़ायदा यह होने वाला है कि काफ़ी ऐसे किसान हैं जिनका अंगूठा जो है वो उनके उनका अंगूठा सही से लग नहीं पाता है, अर्थात उनकी एज अवस्था काफ़ी ज़्यादा हो गई है, इसलिए उनका अंगूठा नहीं लग पाता है, उनका अंगूठा नहीं लग पाता है। तब ऐसे किसानों के लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है कि O T P based K Y C successful हो जाए। तो ऐसे किसानों के लिए अब फिर से एक मौका आ गया है कि वो अपना e K Y C O T P के माध्यम से करवा सकते हैं, उनको अंगूठे लगाने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं।